गोंदिया जिले में पिछले कुछ दिनों से जारी सतत मूसलाधार बारिश से पूरे जिले में बाढ़ के हालात निर्माण हो गए हैं। नदी नाले जलाशय उफान पर हैं। बाढ़ से फसलें चौपट हो गई हैं। वहीं घरों और मवेशियों के गोटों में पानी घुसने से दीवारें क्षतिग्रस्त व टूट फूट गई हैं।
इस बाढ़ की स्थिति का जायजा लेने सांसद प्रफुल्ल पटेल के प्रतिनिधि बनकर पूर्व विधायक राजेंद्र जैन ने बाढ़ क्षेत्रों का जायजा लिया। गोंदिया तहसील के काकी समीप कासा ग्राम व आसपास के क्षेत्र में पहुंचकर वर्तमान हालातों का जायजा व बाढ़ से पीड़ित ग्रामीणों व किसानों की आपबीती सुनी। जायजा के दौरान देखा गया कि अनेक गांवों का वैनगंगा व बाघ नदी में बाढ़ आने से संपर्क टूट गया है। बाढ़ का पानी घरों में घुस गया है। मकान क्षतिग्रस्त व मवेशियों के कोटे ढह गए हैं। पूर्व विधायक राजेंद्र जैन ने तत्काल स्थिति का संज्ञान लेकर बाढ़ पीड़ित परिवारों को मदद और सुरक्षित ठिकानों पर पहुंचाने के लिए जिलाधिकारी गोंदिया से संपर्क कर प्रशासन से हर संभव मदद का आश्वासन दिलाया। इस दौरान उपस्थित उप विभागीय अधिकारी प्रवनी पाटिल और गोंदिया ग्रामीण के तहसीलदार खंडाते से बाढ़ पीड़ित क्षेत्र के परिवारों को हर संभव सहायता व सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने की मांग की। गोंदिया के बाढ़ पीड़ित क्षेत्र का जायजा लेकर पूर्व विधायक राजेंद्र जैन ने बाढ़ पीड़ित क्षेत्र के परिवारों को सांसद प्रफुल्ल पटेल के माध्यम से हर संभव मदद पहुंचाने का आश्वासन दिया। बाढ़ की हालतों का जायजा लेने के दौरान पूर्व विधायक राजेंद्र जैन के साथ केतन तुरकर, रजनी गौतम, सुनील पटले, शैलेश वासनिक, गौरव तुरकर, कालू चौहान, अजय जमरे, राजू तुरकर, रौनक ठाकुर, संदीप वाड़ीवे, अमृत तुरकर, अतुल कोल्हटकर, बबलू लांजीवार, आशीष चौहान, जितेंद्र चौहान, मोनू उके, कैलाश कालबांधे, दिनेश चौधरी, धर्मेंद्र परिमल और ग्रामीण व बाढ़ पीड़ित अन्य लोग उपस्थित थे। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।